Transcription, Process of Coping Genetic Information from one DNA strand of into RNA. तो ये DNA से RNA बनने के जो process है उसी को transcription बोला जाता है principle of complementaryity governs process except that adenosine complements now forms base pair with यूरेसल तो यहां पर जो complementary का जो rule है वो यहां पर भी लगता है यहां पर क्या है DNA से जो mRNA बनेगा तो उसके अंदर बस mRNA के अंदर एक जो जहां पर timing आना चाहिए वहां पर यूरेसल आता रहेगा only a segment of DNA and only one strand is copied into RNA तो यहां पर एक segment ही DNA का वो यूज किया जाता है और एक strand ही copy करती है RNA की तो कई वरी question पोच लेते हैं कि दोनों strand क्यों नहीं काम करती है यहां पर एक strand से copy क्यों लिजाती है जैसे replication मने देखा है दोनों strand में चलती है लेकिन जो transcriptional single strand में चलेगी reason क्या है यदि वो दोनों code करेंगी RNA के लिए with different sequences तो further code for protein of different sequences of amino acid तो अलग-अलग sequence देखने को मिलेगी अलग-अलग DNA strand में जिसकी वजह से single mRNA है एक ही जगह से बना हुआ जो mRNA है वो अलग-अलग protein को code करता हो मिलेगा जिसकी वजह से complexity अब हो जाता देखने को मिलेगी एक जो step एक जो mRNA वो काफी सारे protein बनाता हुआ देखने को मिलेगा two RNA molecules यदी produce होते हैं एक साथ में simultaneously का मतलब साथ साथ में produce होते हैं would be complementary वो एक दुसरे complementary मिलेंगे और जैसे ही वो बनके त्यार होएंगे तो एक दुसरे के साथ ही bond मना के double standard structure हो बना लेते हैं double standard RNA बनाएंगे उसके पाद जो protein synthesis है वो नहीं हो पाएगी क्योंकि protein synthesis के लिए हम आगे पड़ेंगे translation के अंदर mRNA को single standard होना पड़ेगा जिसके उपर आके RNA और RNA राइबो जो RNA यह पर बनता है messenger RNA बोलती है तो वही है which prevent RNA from being translated into protein तो इसकी वज़े से जो mRNA हो आगे protein को translate नहीं कर सकता translation process के अंदर नहीं जा सकता और exercise of transcription would become a futile one और इससे क्या है जो भी हमने मेहनत करी है जो mRNA बनाए है DNA से तो वो यदि protein ही नहीं बनाएगा तो process का फाइद है नहीं कि जुड़ी हुई process है transcription के बाद translation का उना बड़ा जुरूरी है तब यह central dogma काम का रहते है उसके बाद transcription unit तो transcription जहां पर शुरू होती है तो वो कुछ portion प्रजेंट होते हैं थ्री रीजन होते हैं एक promoter region होता है एक structural gene होते है कि terminator promoter का मतलब जो शुरू करवाता है process को structural जो main जिसकी हमने copy लेनी है DNA से वो bug और एक terminator जो की process को खतम करवाएगा terminate करवाएगा two strands have opposite polarity and DNA dependent RNA polymerase also catalyze the polymerization in तो यहां पर जो DNA dependent RNA polymerase enzyme आएगा क्योंकि आपर RNA बनाना है किसको copy करके DNA को copy करके इसलिए DNA dependent रहेगा और दोनों strand of opposite polarity की जुरूर रहेगे लिए लिए हमने एक ही strand को copy करना है और जो enzyme काम करेगा वो भी जैसे हमने replication में देख्या था 5-2-3- direction ही रहेगी इसकी काम करने की template strand that has a polarity 3-2-5-4 जायर सी बात है जब इन नई strand 5-2-3- बनेगी तो पराने strand की polarity वो 3-2-5-2 चाहिएगी template की polarity है जो उसको template strand बोलें coding strand क्योंकि strand which has polarity to 5 इसे उल्टी जो strand होती है coding strand हालांकि code नहीं करती है वो code तो template strand ही करती है लेकिन इसका फाइंता क्या है वो आगे हम देखेंगे आल तो डजनोट code for anything but has a sequence same as RNA except timing तो नहीं करती है strand DNA की जो दुसरी strand होती है लेकिन इसके पास जो sequence होती है उसको sequence को देखके हम जो नया MRNA बनेगा पहले ही उसकी prediction कर सकते हैं तो इसलिए coding है जो इसको देखके की जाती है नए वाले जो MRNA बनेगा उसकी coding strand को देखके की जो भी हमने protein वगारा देखना है क्या बनेगा क्या नहीं वो सारे इस coding strand को देखके ही बढ़ाए जाते हैं इसलिए इसको coding strand बोलते हैं तो यह template strand है जैसे अलग-अलग 3-5-S की तरफ जा रही है एड़निन, थाइमिन, गवाइनिन, साइटोसीन, इस तरी के से जो nitrogenous base है वो एक regular arrangement में पाए जाती है DNA के अंदर और जो coding strand है इसी की जो दूसरी strand है DNA की उसको coding strand बोलते हैं और जो इससे first वाली strands है, जो template strands है, जो protein बनेगा जो mRNA तो उसकी strand क्या रहेगी उसको हम यहां से पता कर सकते हैं उसके प्रोमोर्टर रीजन क्या होत है, located towards the 5-end, upstream of structural gene, जो structural gene है जिसकी हमने information लेनी है उसके upstream side में रहता है, उसके left end side में देखने को मिलेगा और यह 5-end की तरफ रहता है जो नई strand होती है DNA sequence that provided binding site for the RNA polymerase और यह वो sequence होती है जहां पर जो DNA, जो RNA polymerase है, जो enzyme RNA की copy, ज्याज़ ज्यादा जो chain हो बनाएगा, polymerize करेगा, तो उसके लिए binding site का काम करती है, उसके chip कने का काम इस site पर रहता है DNA sequence portion पर, and its presence defines as the template and the coding strand, और इसी की presence है हम पता कर सकते हैं, यह template strand यहां से शुरूर ही है, terminate की वज़ए से वहां पर बता सकत है, तो इसी की position की वज़ए से हम हर एक जगह को transcription unit नहीं बोल सकते हैं, उसके लिए promotor site यदि परजेंट है, उसी को transcriptional, जो sequence हो बोला जाता है, by switching its position with terminator, definition of coding and template strand could be reversed, यदि हम promotor की जगह पर terminator ले आएं, terminator की जगह पर promotor तो जो process है, वो बिल्कुल reverse हो जाते है, क्योंकि process प terminator खतम हो निती, वहाँ से शुरू होएगी, और जहाँ पर शुरू हो निती, वहाँ पर खतम हो, जिगी reverse हो जाएगी पूरी strand, terminator क्या होता है, located towards 3-end, downstream होता है, coding strand के 3-end की तरफ रहेगा, जैसे जो template strand है, उस साइड में present होता है, जो coding strand के 5-end की तरफ रहेगा, तो उसको ह कोलते हैं, usually define the end of process transcription, तो transcription process को ही define करता है, उसका end है, जो उसकी process का जो खातमा इस जगह पर आके हो जाता है, additional regulatory sequence that may be present further upstream or downstream to promoter, तो कुछ अलग से regulatory sequence भी हो सकती है, जो process को regulate करती है, वो भी present हो सकती है, या तो upstream side में, जो DNA की upstream, downstream से हम यहां पर देख सकते हैं, जो gene है, जैसे यह T वाड़ा portion है, यदि इस से हमारी जो process है, इस side में start होने, यह right hand side में, तो यह downstream process होती है, और जो left hand side, इस T से इस side वाड़ा portion होता है, वो upstream कहलाता है, तो जो promoter है, मालों यहां पर promoter present है, तो इसके आगए जो process होएगी, वो downstream चलती है, और जैसे regulator बोल रहे है, यह कई वरी आगए भी मिलता है, कई वरी पीछे मिलता है, तो upstream, downstream किसी भी जगाए भी present हो सकता है, उसके बाद है structural gene, gene क्य to define a gene in its term of DNA sequence, DNA पर जुरूर पर जैन्ट होता है, लेकिन gene को हम sequence के बेस पर ने define कर सकते कि इस particular sequence से यह character code किया जाएगा, क्योंकि आगए देखेंगे supplicing भी हो, tmRNA की वहाँ से protein बढ़ता है, वो सारा character लिए होता है, तो यह कांपी complex process होती है, DNA sequencing coding for tRNA और rRNA molecule also define a gene, तो जो tRNA जो ribonucleic acid होते, इसके type of tRNA transfer tRNA और ribosomal RNA, तो उनको code करने वाड़े भी, जो DNA sequence उनको भी gene भोला जाता है, तो gene जुरूर ने character को code करेंगे, और शिरीर के कुछ constituent particle है, उनको भी code करते भी मिलेंगे, cistern क्या चीज़ों तैज, a segment of DNA coding for a polypeptide, वो बागो तैज DNA का जो एक polypeptide के लिए protein के लिए code करता है, structural gene in transcription unit, monocystronic भी हो सकता है, जो eukaryotes में देखने को मिलता है, कि एक transcription unit को एक ही protein के लिए code करेगी, polycystronic के case में, बैक्टिरिया में ज्यादा देखने को मिल जाती है, ज in eukaryotes, monocystronic structural gene have interrupted coding sequences splitted, तो जो coding sequence है, वो splitted form में पाया जाती है, अलग-लग जगाए पाया जाती है, जो monocystronic gene होते हैं, वो अलग-लग splitted form में पाया जाती है, split gene arrangement complicates definition, और यहीं से जैसे बताया है, कि जो splitting अलग-लग जगाए पाया जाना, वो बाद में जाके मिलते हैं, और मिलने के बाद protein synthesis करते हैं, तो उसे जो gene है, उसकी जो definition और complex हो जाती है, DNA segment के वेस पे, एक zone क्या है, coding sequence और expressed sequence, तो जो mature, आगे हम splicing पढ़ेंगे, जिसमें mRNA के अंदर कुछ change किये जाते हैं, और change करके जो एक mRNA त्यार होता है, तो उसके coding strand में, और expressed जो sequence होती है, जो final sequence हो बोलते हैं, और यह mature mRNA में, processed RNA में मिलता है, interrupted by intron, और जगह जगह पर यह एक zone है, जो introns के द्वारा interrupted होती है, जैसे एक zone portion मिलेगा, फिर intron मिलेगा, फिर एक zone, फिर intron, तो एक zone लगातार ने मिलती है, बीच बीच में जो introns है, वो देखने को मिलते हैं, तो introns क्या होती है, या interviewing, sequence क्या होती है, interviewing, मतलब बीच में जो present होती है, एक zone के, उन sequence को बोलते है, यह mature या processed RNA में देखने को नहीं मिलती है, RNA splicing के बाद इनको अटा दिया जाता है, और जो main structure मनती है, हुआ ही आके mRNA में sow की जाएगी, और उसी शेक प्रोटिन संता ऐसी जोता है, कुछ regulatory sequence भी ह PCV character को, कि inheritance को काफी प्रवावित करती है, क्योंकि इनी के उपर जो process है, transcription process है, उसी का regulation depend करता है कि process को on कब रखना है, off कब रखना है